हेलो गाइस, अगर आप लोग के पास Vivo T3x 5G mobile phone है और आप अपने इस मोबाइल फ़ोन में call recording या फिर auto call recording setting को करना चाहते हो तो आप किस तरीके से अपने इस मोबाइल फ़ोन में इन सेटिंग को कर सकते हो, आज की इस वीडियो में आप लोग को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। सो गाइस, वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और नॉलेजफुल होने वाला है, सो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए होंगे तो आपको नीचे एक सब्सक्राइब बटन शो रहा होगा, उस पर जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। सो गाइस, आपको इस फ़ोन में call recording setting को करने के लिए सबसे पहले आपके फ़ोन का जो डायलर होता है उसे यहाँ पर ओपन करना होगा। अब जैसे यहाँ पर डायलर को ओपन करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन में जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर होंगे वो शो होने लग जाएंगे। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर ऊपर कोने में एक थ्री डॉट का ऑप्शन शो रहा होगा, तो आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना होगा। अब जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहीं पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन होगा, तो आपको सेटिंग पे सिंपली से क्लिक कर देना होगा। अब जैसे इस सेटिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन की जो कॉल सेटिंग होती है वो शो होने लग जाएगी। तो यहाँ पर आपको स्वाइप करके थोड़ा नीचे आना होगा। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से जो call recording का ऑप्शन है वो शो होने लग जाएगा, तो आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना होगा। आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन में जो call recording के ऑप्शन होते हैं वो शो होने लग जाएंगे, जिसमें आपको सबसे ऊपर दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन तो होता है यहाँ पर डिलीट रिकॉर्डिंग का और दूसरा डिलीट ऑल रिकॉर्डिंग का। तो इन ऑप्शन से यहाँ पर आप अपने फ़ोन की जो call recording होती है उसे डिलीट कर सकते हो। इसके बाद अगर आप थोड़ा नीचे आते हो तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है ऑटोमेटिक call recording का और इसके सामने आपको एक बटन मिलता है। तो अगर आपको यहाँ पर कोई ऐसे नंबर की कॉल को यहाँ पर ऑटोमेटिक रिकॉर्ड करना है जो कि आपके फ़ोन में सेव नहीं है, तो यहाँ पर आपके फ़ोन में एक ऑप्शन होगा ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड अननोन नंबर, तो आपको इसके सामने इस बटन को यहाँ से ऑन कर देना होगा। इसे ऑन करने के बाद जो नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं है उसकी भी कॉल यहाँ पर ऑटोमेटिक होने लग जाएगी। इसके बाद आपको नीचे एक और ऑप्शन मिलेगा ऑटोमेटिक रिकॉर्ड देयर नंबर, इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये आपसे चूज नंबर का ऑप्शन आपके सामने आएगा, जिससे अगर आपको किसी सिलेक्टेड नंबर ही की ही कॉल यहाँ पर ऑटोमेटिक रिकॉर्ड करनी है तो आप उस नंबर को यहाँ से चूज अ कॉन्टैक्ट पे क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हो। आपने जिस भी नंबर को सिलेक्ट किया होगा उसकी ही कॉल यहाँ पर ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होगी। सो गाइस, कुछ इतनी सेटिंग होती है इस फ़ोन में call recording की। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।